नमस्कार मित्रों, new krishi darshan में आपका स्वागत है। और आज मैं पहुंच चुका हूं Uttar Pradesh के ghazipur जनपद में। और ये मेरे पीछे आप देख रहे हैं काफ़ी जो है सिंपल तरीके से जो है शेड बनाया गया है, क्योंकि कोई भी जो है dairy farm की शुरुआत करता है तो छोटे से ही करता है, क्योंकि हम सभी जो है पशुपालकों के पास उतना पैसा नहीं होता है कि बहुत ज़्यादा जो है हम शेड पर जो है इन पर खर्च कर सके। तो अगर आप भी जो है dairy farm की शुरुआत करना चाहते हैं तो मात्र जो है कम खर्च में, अगर आपके घर में अगर कोई खाली जगह है या रूम है, वहाँ से भी आप शुरुआत कर सकते हैं। तो इस फार्म की शुरुआत कैसे किया गया है, यहाँ पर जो है कैसे कार्य किया जा रहा है, ब्रीड पर कार्य किया जा रहा है कि यहाँ पर दूध सेल किया जा रहा है, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे। क्योंकि इस फार्म को चलाने वाले जो युवा हैं काफ़ी अनुभवी हैं और वो एआई टेक्नीशियन भी है, तो उनसे काफ़ी कुछ आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। उसके पहले मैं कहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको इस चैनल पर मिलता रहे। तो चलिए हम आपको पूरे शेड का, का निर्माण किस तरह हुआ है सारा कुछ हम दिखा दे रहे हैं। इसके बाद जो है इस फार्म के ऑनर से हम, तो आप देख सकते हैं चारों तरफ से खुला एरिया है जो गांव में हो रहता है, उस तरह का सिंपल तरीके से जो है इस फार्म को चलाया जा रहा है। और यहाँ पर जो है भैंसों को खाने के लिए इस तरह का जो है नाद बनाया गया है। तो सर क्या सोच करके इस तरह का नार नाद बनाए हैं, सारा कुछ हम उनसे जानकारी लेंगे। और इस शेड को बनाने में कितना खर्च लगा है, इस शेड की लंबाई चौड़ाई कितना है, और वो कौन-कौन से नस्ल पे कार्य कर रहे हैं, कौन से जो है सीमन का यूज करते हैं। और आप देख सकते हैं बहुत ही जो गांव में जो फूस होता है उसी से जो है इस शेड का निर्माण किया गया है बहुत ही कम खर्च में। और इसका खासियत होता है कि गर्मी में जो है ज़्यादा हीट भी नहीं होता है और ठंडे में आराम मिलता है। सर सबसे पहले आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार सर।
आप अपना एक छोटा सा परिचय हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार।
जी।
मैं surendra yadav, AI technician, जिला ghazipur, जखनिया ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम Emabanshi से हैं।
एजुकेशन कितना तक हुई है सर?
सर मैं पोस्ट ग्रेजुएट बैचलर बीएड हूँ, एआई टेक्नीशियन हूँ सर।
जी। जी। तो आपने टेक्नीशियन का कोर्स कहाँ से किया था सर?
बायफ से सर। बायफ एक संस्था है Uttar Pradesh में जो संचालित है, उसी संस्था से सर हमारा ट्रेनिंग।
जी। तो युवाओं का सोच होता है सर कि हम एजुकेट एजुकेशन के बाद जो है कोई अच्छी नौकरी करें, आप जो है इस लाइन में आ गए, इसके पीछे क्या रीजन है, आपकी क्या सोच है?
पशुपालन हम लोगों का मूल कृषि से जुड़ा हुआ है।
जी।
कृषि के साथ पशुपालन भी करना हमारे लिए बहुत सुलभ है।
जी जी।
तो हम अपना कृषि भी कर लेते हैं और साथ साथ पशुपालन भी कर लेते हैं।
जी।
जी, दोनों काम साथ में हो जाता है अपना।
जी।
एक छोटा सेट बना लिए हैं और धीरे धीरे ब्रीड पे अपना काम चल रहा है, अपना भी और लोगों का।
जी। जी। बिहार हो या यूपी हो सर, यहाँ के जो पशुपालक है ब्रीड पर कार्य नहीं करते हैं, जिससे के कारण जो है वो जो जो बच्चे आते हैं सर बहुत कम जो है दूध देने वाले होते हैं और पशुपालक को बार बार जो है गाय या भैंस खरीदना पड़ता है। उन पशुपालकों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
सभी किसान भाई, सभी पशुपालकों से मेरा आग्रह है कि वह अच्छी ब्रीड पे ही काम करें, गाय हो या भैंस।
जी। जी।
ये देसी भैंस है जिससे हमने प्रोजनी लिया हूँ, अच्छे जो प्रोजनी टेस्टेड बुल के सीमन का प्रयोग किया हूँ, जो रिजल्ट आपके सामने है और फील्ड में भी देखने को मिलेंगे आपको।
जी। जी। जी जी जी।
देखिए दो महीने की मात्रा है कटड़ी
जी।
और ये बिरला बुल की है, करमवीर dairy farm कुरुक्षेत्र हरियाणा, जहाँ मैं स्वयं जाता हूँ सीमन लेके आता हूँ।
जी। जी।
सीमन इतना धोखाधड़ी, इतना फर्जी बाड़ा है कि जिसमें नब्बे परसेंट डुप्लीकेट सीमन मिलता है।
जी। जी।
इसलिए हमें जाना पड़ता है कुरुक्षेत्र हरियाणा, पंजाब जाके वहाँ से सीमन लेके आ रहा हूँ दो वर्ष से।
जी।
जो रिजल्ट सामने है आपके, उधर बीस बाईस महीने की कटड़ी भी है, पंद्रह महीने की भी प्रेग्नेंट है, और ये दो महीने की है।
जी। जी। इसकी माँ कौन है सर?
इसकी माँ यही है सामने।
तो ये कौन सी नस्ल की है? ये देसी नस्ल की है क्या?
यह तो देसी नस्ल की पुरानी ब्रीड घर की है जी।
जी। इसी का वो बच्चा है।
इसी का ये बच्चा है, देखिए अब दो महीने का है, मात्र दो महीने का है।
मात्र दो महीने के हैं सर। इनको दूध कितना पिलाते होंगे सर?
दूध वही दो ढाई ढाई लीटर लगभग, दो लीटर सुबह, दो लीटर लगभग शाम को पीती है, चार लीटर।
ढाई लीटर लगभग शाम को।
अब ये लगभग आप मान लीजिए पंद्रह महीने में प्रेग्नेंट हो जाएगी।
मात्र पंद्रह महीने में प्रेग्नेंट हो जाएगी।
हाँ, इस इसी बुल की वो कटड़ी है जो पंद्रह महीने में एक महीने की प्रेग्नेंट है।
जी।
वह अगस्त में, पिछले 2020 अगस्त में वो पैदा हुई और इस समय एक एक महीने की वो सात, पिछले सात तारीख को प्रेग्नेंट है।
जी। जी। अगर कोई अच्छा सी तो सीमन की हम पहचान कैसे करेंगे सर?
दो दिन में एक महीना हो जाएगा उसे।
क्योंकि पशु जो हमारे पशुपालक भाई हैं उनको तो पहचान नहीं होता है, तो कैसे अच्छा सीमन उनको मिल सकता है?
वो अपने अपने एरिए के एआई टेक्नीशियन से ही वो पूछें अब वो कौन सा सीमन इस्तेमाल करते हैं।
जी। जी।
और उसके साथ साथ NDDB national dairy development board में भी कुछ अच्छे बुल हैं, उसका सीमन वो प्रयोग करें।
जी।
और एबीएस के भी बच्चे अच्छे आते हैं।
जी।
और ये जो प्राइवेट बुल हैं जो हरियाणा के, कुछ ऐसे प्रोजेन टेस्टेड सीआईआरबी के हैं जिनके काफ बहुत अच्छे आ रहे हैं, जो कि रिजल्ट हमारे यहाँ बहुत आ चुके हैं।
जी। जी।
हमने दो वर्ष से सीमन वहाँ से ले आता हूँ और उसी पे काम करता हूँ और बकिया आसपास के डॉक्टर महोदयों को देता हूँ, जिनको ज़रूरत होती है।
जी। जी।
किसान आते हैं दूर दराज से अपना सीमन ले जाके अपने एरिए की आई टेक्नीशियन से इस्तेमाल करा लेते हैं।
और उनके यहाँ भी काफ आ चुके हैं। पूरे ज़िले में हर एक ब्लॉक में जो डॉक्टर हैं लोग जानते हैं, वो जुड़े हैं, अपना सीमन ले जाते हैं अपने यहाँ किसानों के यहाँ। ये सुलभ तरीके से कई रिजल्ट ले चुके हैं। देसी भैंस एक हमने बाहर से परचेज करके लाया था, उसी की एक कटड़ी है, उसे भी सेल कर दिया हूँ और इसकी माँ को सेल कर दिया।
जी। जी जी।
लेकिन ये बाहर से अब प्राइ मतलब ये नेचुरल किसी बुल की है, पंचायती बुल की है, या तो फिर वहाँ के एरिए के डॉक्टर महोदय का या या द्वारा ये पैदा हुई है, जिसको आप देख पा रहे हैं बिल्कुल देसी है।
जी जी। जी जी। जी जी। और सबका जी जी।
अब ये भैंस खरीद के मैं लाया था, इसलिए वो बच्चा अब अगला क्या डाला था नहीं डाला था सीमन, जो रिजल्ट आपके सामने देख लीजिए इसे।
जी। इसका दूध भी तो ज़्यादा नहीं होगा सर।
अब इसका क्या दूध है, इसका तो खिलाना पिलाना भी मांग पड़ रहा है कि इसको अब इस इसका भी संवर्धन हो रहा है साथ में उसका भी।
जी जी।
अब इसे जब इसकी माँ को हमने परचेज करके लाया था तो हमने ही सोचा था कि अच्छी प्रोजनी कोई आएगी, लेकिन अच्छी प्रोजनी नहीं आई तो इसकी माँ को तो अब की बार सेल कर दिया हूँ।
जी जी। जी जी। जी जी।
अब जो है आपकी देसी और उस ब्रीड में अगली ब्रीड में आप देख सकते हैं क्या अंतर है, बताने की जरूरत। ये भी एक भैंस आप परचेज करके लाए थे, उसी के साथ ही आई थी, उसके साथ ये नीचे पाड़ी थी और उसे भी सेल कर दिया हूँ।
जी। जी जी।
अब ये तो दूसरे ब्यात में प्रेग्नेंट, पहले ब्यात की इसकी कटड़ी ये है जो बाहर अभी दिखाएंगे आपको, बिरला बुल की है और आठ महीने की प्रेग्नेंट है, दो महीने में बच्चा देगी।
जी जी। जी। ये हम शेड देख रहे हैं सर, तो शेड का हाइट काफ़ी कम है, गर्मी में दिक्कत नहीं होता है?
हाइट कम नहीं थी सर, ज़्यादा थी, लेकिन यहाँ इसमें लगभग तीन फीट नीचे से मिट्टी पड़ गई है।
जी। जी जी।
नीचे से ऊपर कर दिया हूँ कि बारिश का उधर थोड़ा पोखरी है, पानी आता था।
जी। जी।
अब अभी पिछले साल ही इसे बनवाया हूँ और अब की बार इसे ऊपर करवा देंगे, तीन फीट और ऊपर करेंगे।
इसका लंबाई चौड़ाई कितना होगा सर?
चौदह फीट इसका चौड़ाई है, तीस फीट लंबाई है।
जी। बनाने में खर्च सर?
बनाने में ज़्यादा खर्च नहीं आया, लगभग वही पचहत्तर हज़ार रुपये, मात्र पचहत्तर हज़ार।
मात्र। कैपेसिटी कितना होगा जानवरों का इसमें रखने का?
आजा आजा। इसमें आठ आठ पशु रख सकते हैं।
ये हम सर देख रहे हैं कटरी, ये कितने महीने की ये है?
ये पंद्रह महीने की कटड़ी है, एक महीने की प्रेग्नेंट है, एक महीने की पक्का, रुक भी गई है।
प्रेग्नेंट भी हो गई है? जी।
ये मेरा भरोसा है कि ये रुक भी गई है। अब की बार अर्जुन बुल से प्रेग्नेंट है, अर्जुन बुल कुंगड़ से।
अर्जुन बुल। तो सीमन का कॉस्ट कितना पड़ता होगा सर लगभग?
लगभग पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये सीमन पड़ता है।
मात्र पाँच सौ रुपया।
और ए आई टेक्नीशियन दूरी के हिसाब से जाएंगे तो आठ सौ, एक हज़ार, सात सौ जैसे ले लें।
जी।
उसमें अब बहुत सारा खर्च भी है ना।
और कोई ghazipur जिले से अगर कोई पशुपालक जो है सीमन लेना चाहते हो सर, तो उनको कैसे
वो तो संपर्क नंबर पे वो संपर्क कर सकते हैं, हम उन्हें बता देंगे सीमन ले जाके थर्मस में या उनके एरिए में डॉक्टर महोदय होंगे जो संपर्क करेंगे, जिस ब्लॉक से वो हैं वो संपर्क करेंगे, उस ब्लॉक के हमें नज़दीकी डॉक्टर का पता दे सकते हैं, ताकि उनके यहाँ वो सर्विस दे सकें।
जी। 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 जी।
ये पंद्रह महीने की बिरला बुल की है, अर्जुन बुल से ये प्रेग्नेंट है, जिसको आप देख रहे हैं इसकी ये दोनों बहन दोनों बिरला बुल की हैं।
जी। जी।
आप मिला लीजिए।
जी ये
हाँ सर, ये भी बिरला बुल की है। देखिए इसका अडर देखिए, अडर साइज। अब इसकी देख लीजिए, ये मूत्र मार्ग से लेकर के नीचे तक अडर बना रही है।
जी जी।
अब ये जो एक ये है ना जगह, आप बताने की ज़रूरत नहीं, आप देख पा रहे हैं।
जी।
थोड़ा सा दूरी बनाओ जी, देख रहे हैं ना, पूरा अडर बनाएगी एकदम यहाँ से लेकर के पूरा।
जी जी।
अभी पंद्रह महीने की इसकी उम्र कितना है, लेकिन अब क्या करें, जब ये पीरियड पे आ गई तो सीमेंट डाल दिए।
तो तो फर्स्ट बार में कितना दूध देने की संभावना है सर?
लगभग अट्ठारह प्लस देना चाहिए, अट्ठारह सोलह तो कम नहीं देगी, क्योंकि देसी भैंस है प्रोजनी।
अठारह प्लस देना चाहिए। जी।
और उस
एक बार आ करके सर आपके भैंस का हम मिल्क रिकॉर्ड भी करेंगे कि फर्स्ट बार में जो है कितना जो है दूध दे रही है।
आप आइएगा, आप इसी डेट से मिलाइएगा, एक महीने की प्रेग्नेंट है।
जी। जी जी।
अब ये भी बिरला बुल की है, ये मात्र दो की है।
जी।
अब इसका साइज देख लीजिए और इसका साइज देख लीजिए, दोनों में थोड़ा थोड़ा कुछ अंतर है, देख लीजिए।
जी जी। जी जी। जी जी।
यहाँ से थोड़ा सा मिलाइए, देखिए देखिए ये बिरला ना डीएनए टेस्टेड बुल करमवीर जी के हैं, और उसके काफ इतने अच्छे आ रहे हैं कि देखिए।
हम्म। जी।
ये दोनों युवराज के हैं, ये दोनों युवराज के हैं।
दोनों युवराज के हैं।
सीधा हो जा जी, आजा।
ये भी प्रेग्नेंट है सर।
ये भी एक महीने की प्रेग्नेंट है। एक दिन दोनों भैंस सीमन ले लिए हैं, दोनों कटड़ी एक दिन लिए है, तीन दिन बाद ये लिए है। एक ही दिन डिवर्मिंग किए थे और एक दिन एक ही दिन डिवर्मिंग किए और संजोग देखिए कि तीनों दो दिन के अंदर आ गई।
जी। तो इनको खाने के लिए क्या क्या देते हैं सर? कैसे इनका रख रखाव किया जाता है?
रख रखाव यही जनरल अपना जो घर का गेहूं का आटा है, दलिया है, नमक है, सरसों की खली है,
जी। तो इनको दूध के हिसाब से सर अनाज दिया जाता है या उम्र के हिसाब से कैसे दिया जाता है?
उम्र के हिसाब से भी दिया जा रहा है। जैसे अब ये दूध पे जब आएंगी तो इन्हें खर्च बढ़ा दिया जाएगा।
जी।
अभी ज़्यादा इन्हें नहीं दिया जा रहा है राशन, लगभग इन लोगों को दो दो किलो दिया जाता है राशन, मात्र दो किलो।
मात्र
ये भी इक्कीस महीने की है, बीस महीने की, ये भी एक महीने की प्रेग्नेंट है जी।
जी। कीड़े की जो दवाई देते हैं सर वो कितने महीने पे देते हैं?
छः महीने तक बच्चा को लगातार हर एक महीने देते हैं।
जी।
इसकी डिवर्मिंग दो बार कर चुके हैं।
जी।
अब छः महीने तक हर महीने इसकी डिवर्मिंग करेंगे, छः महीने बाद फिर तीन महीने पे करेंगे, नौ महीने पे करेंगे।
तो उससे लाभ क्या होता है सर? डिवॉर्मिंग कराने के बाद लीवर टॉनिक चलाया जाता है।
पर एक सप्ताह बाद लीवर टॉनिक चला दिया जाए अगर पंद्रह दिन, तो बच्चे का संपूर्ण विकास
जी। जी।
लगातार होता रहेगा।
बोलते रहे।
अब इन एक महीने पे डिवर्म, एक महीने की डिवर्मिंग किए थे, दूसरे महीने भी कर दिया हूँ, और फिर छः महीने तक लगातार इसकी डिवर्मिंग करते रहेंगे।
जी। जी।
यही है प्रोजनी टेस्टेड अच्छे बुलों का सीमन यूज करने से
जी। तो इन तो इन फ्यूचर आपका प्लान क्या है सर?
नस्ल सुधार होता रहेगा।
इस फार्म को बढ़ाना है या किस जी।
इस फार्म को और बढ़ाएंगे, धीरे धीरे अपने ही ब्रीड पे काम करेंगे, बाहर से तो खरीद के लाएंगे नहीं।
जी।
धीरे धीरे पाँच साल बाद आप देखेंगे तो हमारे पास धीरे धीरे पच्चीस भैंसें हो जाएंगे ऐसी।
जी। जी। तो और कुछ हमारे पशुपालकों के लिए कुछ संदेश देना चाहते हैं सर?
हम सभी किसान भाइयों से यही अनुरोध करेंगे कि वो अच्छे बुलों का सीमन प्रयोग करें, ताकि उनकी आने वाली जो प्रोजनी है वह ब्यूटी में भी अच्छी हो, दूध में भी अच्छी हो।
जी। जी। जी।
और अच्छा सीमन का अगर प्रयोग नहीं होगा तो नस्ल सुधार नहीं हो सकता है। और अपने यहाँ अब देसी गाय भी लाना है दो तीन, एक बाहर से लाना है, हरियाणा या फिर गंगा तीरी या एचएफ और जर्सी का दूध हमें अच्छा नहीं लगता है।
जी जी। जी।
हमारे पास एचएफ थी तीन गायें, अब उन एचएफों को हटा करके तो फिर अब चल चल रहे हैं ब्रीड पे, बुफेलो और देसी पे भी काम करेंगे।
जी। तो इतनी जानकारी दी है सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी।